जेश्ट महा की एकादशी को निर्जला एकादशी कहा जाता है यू तो साल में 24 एकादशी मनाई जाती है लेकिन जेश्ट मास्ट में आने वाली निर्जला एकादशी का खास महत्व माना गया है यह महा भीशन गर्मी के लिए जाना जाता है ऐसे में निर्जला एकादशी का उपास करना बेहद कठन होता है क्योंकि इस दिन निर्जिला एकादशी के दिन जो भी वरत रखता है वो पानी तक का सेवन नहीं करता जी हां यह वरत भगवान विष्णू को समर्पित माना जाता है इस दिन विधी अनुसार उनकी पूचा करने से सब भी कष्टों से निवारण होता है और घर में बरकत होती है इस दौरान भगवान विष्णू को उनके प्रिय भोग भी लगाये जाते हैं जिससे उन्हें प्र दान करने से भाग्य में व्रद्धी होती है इसके अलावा व्यक्ति को सब ही पापों से मुक्ती भी मिल जाती है यदि आप राशी के अनुसार दान करते हैं तो यह और भी लाबदायक हो सकता है आये जानते हैं कि कौन सी राशी के अनुसार आपको निर्जला इकादिशी क कि दिन क्या दान करना है ताकि आपको पुर्णिफल मिल सके सबसे पहले मेश राशी की बात करेंगे निर्जला एकादशी पर मेश राशी के जातकों को साथ तरह के अनाज का दान करना चाहिए इसमें गेहू, कगनी, उडद, जौ, चावल, तिल और मूंग शामिल है माना जाता है कि इसी सुक समरिधी की प्राप्ती होती है बात करेंगे व्रिशिब राशी की कि व्रिशिब राशी को निर्जला एकादशी के दिन क्या दान करना है तो आपको बता दें कि इस दिन आपको सफेध वस्त्रों का दान करना चाहिए यहाँ आपके लिए बेहद शुब साबित होगा इसके अलावा आप दूद दैही शक्कर का भी दान कर सकते हैं अब बात करेंगे मिथुन राशी की मिथुन राशी के लोगों को निर्जला इकादेशी के दिन क्या दान करना है धान से सुन लीजे आपको हरे रंग के फल, आम, खर्बूजा इन चीजों का दान करना चाहिए इनका दान करने से जीवन में तरक्की के योग बनते हैं और दिन दूगनी राश चौगनी होती है अब बात करेंगे करकराशी के निर्जला इकादेशी पर करकराशी वालों को क्या दान करना है ध्यान से सुनिये आपको जल का वित्रण करना है जी हाँ आपको सब को जल पिनाना है इस दिन यही नहीं आप जगह जगह पर प्याव भी लगा सकते हैं मानिता है कि इससे आपकी सब ही चाएं पूरी हो जाएंगी आपको मनवांचित फल जरूर मिलेगा बात करेंगे सिहराशी की कि निर्जला एक आदशी वाले दन सिहराशी वाले लोगों को क्या दान करना है तो ये द्यान से सुन लीजे कि आपको लाल रंग के वस्त्र दान करने है मानिताओं के अनुसार इस चीज का दान करने से आपकी कुंडली में सूरी की स्तिती मजबूत हो जाती है और समाज में मान सम्मान बढ़ता है बात करेंगे कन्या राशी की कन्या राशी के लोगों को निर्जला एकादशी के दिन क्या ध्यान करना है ध्यान से सुनिये आपको लोगों को भोजन करवाना है जी हाँ माना जाता है कि जरुरत मंदों को भोजन करवाने से शुब फलों की प्राप्ति होती है तो कन्या राशी वाले ध्यान से सुन लीज़ें कि निर्जला एकादशी के दिन अपनी शामुता अनुसार भूको को भोजन जरूर करवाएं अब बात करेंगे तुला राशी के तुला राशी के लोगों को निर्जला एकादशी पर फल का दान करना चाहिए इससे परिवार में चल रही समस्याओं का निवारन होता है साथ ही बीमारियों से भी छुटकारा मलता है इसलिए बहुत ही छोटी सी चीज़ है आपको निर्जला एकादशी के दिन फल का दान करना है बात करते हैं व्रिष्चिक राशी की उन्हें निर्जला एकादशी के दिन क्या दान करना है आप ध्यान से सुन लीज़े आपको बता दे व्रिष्चिक राशी के लोगों को इस दिन भगवान विश्नु की पूजा करनी चाहिए इसके अलावा आपको तर्बूच का दान करना है इस दिन आपको तर्बूच का दान करना है अपनी समता अनुसार आप तर्बूच का दान जरूर करें बात करेंगे धनू राशी की, धनू राशी के जातकों को निर्जला इकादशी के दिन पीला केसर युक्त दूद का दान करना बेहद ही शुब बताया गया है निर्जला इकादशी पर इसका दान करने से सुक समरिद्धी का आशिरवाद प्राप्त होता है अब बात करेंगे मकर राशी की, मकर राशी वाले लोगों को निर्जला इकादेशी के दिन क्या दान करना है, ध्यान से सुन लिजे, आपको इस दिन पौधे लगाने हैं, इसके अलावा आप सरसों का तेल, तेल, उड़द, इन सब चीजों का दान कर सकते हैं आप बात आती है कुम्भ राशी की, निर्जला इकादेशी वालों एक दिन कुम्भ राशी को क्या दान करना है, ध्यान से सुन लिजे, कुम्भ राशी वालों को निर्जला इकादेशी के दिन जल का दान करना है, जी हाँ, साथ ही काली चीजों का दान करना भी बेहज़ शु अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो हमारे चैनल जीवांजली को सब्सक्राइब करें